दोस्तों सबसे पहले आप लोग इन वीडियोज को देखिए, ठीक है। इनको कहते हैं fruit to animal videos, ठीक है। आपने सोशल मीडिया पर इस तरीके की बहुत सारी वीडियोज देखी होंगी, कभी इंस्टाग्राम रील्स पर देखा होगा, कभी यूट्यूब शॉर्ट्स में देखा होगा, कभी यहाँ पर जो है जामुन से पप्पी निकल रहा है या फिर आपके वाटरमेलन से टाइगर निकल रहा है, ठीक है। कभी यहाँ पर बनाना से पैरट निकल रहा है, कभी यहाँ पर जो जामुन से है पप्पी निकल रहा है, ठीक है, कभी मोमोज से चूजे निकल रहे हैं। इस तरीके के आपने यहाँ पर बहुत सारी रील्स देखी होंगी जिनका अब यहाँ पर ट्रेंड भी चल रहा है और इन पर जो है भर भर के मिलियंस ऑफ व्यूज भी आता है, ठीक है। आप लोग यहाँ पर सोच रहे हो कि इन वीडियोज को बनाने के लिए यहाँ पर काफी सारे सॉफ्टवेयर, लैपटॉप, कंप्यूटर, पीसी वगैरह की जरूरत होगी। तो मैं आपको यहाँ पर क्लियर कर दूं कि आपको यहाँ पर किसी भी चीज की जरूरत नहीं पड़ने वाली, सिर्फ आपके पास एक मोबाइल होना चाहिए और इन वीडियोज को बनाना यहाँ पर बहुत ही आसान है, ठीक है। मैं आपको जो भी तरीका बताऊंगा उस तरीके से आप लोग अगर करेंगे, ठीक है, तो बहुत ही आसानी से आप लोग इस तरीके वीडियोज को बना लेंगे। और अगर आप इन वीडियोज़ को यहाँ पर यूट्यूब पर या फिर इंस्टाग्राम पर अपलोड करते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर आपको भर भर के मिलियंस ऑफ व्यूज भी देखने को मिल सकते हैं। और इन वीडियोज से रिलेटेड जितना भी सारा आपका मटेरियल है, ठीक है, जैसे कि फुटेज वगैरह हो गया, ठीक है, और प्रॉम्प्ट आपको यहाँ पर कैसे लिखना है, ठीक है, वो सारा मटेरियल मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर दे दूंगा, ठीक है। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो वहाँ पर फॉलो जरूर कर लें। और आपको वहाँ पर जो भी मटेरियल चाहिए इन वीडियो से रिलेटेड, जैसे प्रॉम्प्ट आपको कैसे लिखना है, ठीक है, कौन कौन से प्रॉम्प्ट आपको यहाँ पर चाहिए होते हैं, वो सारा मटेरियल मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर दे दूंगा, ठीक है। चलिए वीडियो को बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। वैसे मेरा नाम दिनेश और आप देख रहे हैं God Technical Point, और चैनल पर नया सब्सक्राइब जरूर से कर लें। बट आप लोगों को यहाँ पर एक चीज का ध्यान देना है कि आप जिस भी कलर का यहाँ पर जो फ्रूट लेंगे उसी कलर का आपको यहाँ पर एनिमल भी सेलेक्ट करना है। आपको ऐसा नहीं करना है कि आपने जो फ्रूट है वो किसी अलग कलर का ले लिया है और आपने जो एनिमल है वो किसी दूसरे कलर का ले लिया है, ठीक है। आपको ऐसा नहीं करना है। आप लोग जिस भी कलर का यहाँ पर फ्रूट लेंगे उसी कलर का आपको यहाँ पर एनिमल भी चूज करना है, ठीक है। तभी जो आपका ये वीडियो है वो अच्छे तरीके से यहाँ पर क्रिएट हो पाएगा और उस पर अच्छा खासा आप व्यूज भी गेन कर सकते हैं, ठीक है। तो सब कुछ डिटेल में बताने के लिए मैं आपके साथ अपनी मोबाइल स्क्रीन यहाँ पर शेयर करता हूँ। तो इस तरीके के वीडियोज को क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन में जो भी ब्राउजर हो उसको ओपन कर लेना है या फिर आपको गूगल ही ओपन कर लेना है, ठीक है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है krea dot A I, K R E A, ठीक है। जैसे इसको इस तरीके से सर्च कर लेंगे तो ऊपर ही आपको क्रिया की वेबसाइट मिल जाती है, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से यहाँ पर इंटरफेस ओपन हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले ऊपर थ्री डॉट में क्लिक करके इस डेस्कटॉप साइट वाले बॉक्स को इस तरीके से टिक कर देना है, ठीक है। तो आपका ये जो यहाँ पर स्क्रीन है वो यहाँ पर डेस्कटॉप साइट में इनेबल हो जाएगा, मतलब कि अब ये डेस्कटॉप के तरीके वर्क करने लगेगा आपका मोबाइल फ़ोन, ठीक है। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है जनरेट वीडियो का, ठीक है। यहाँ पर लिखा होता है वीडियो और नीचे लिखा होता है जनरेट वीडियो, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है।
जैसे आप यहाँ पर क्लिक कर लेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से यहाँ पर इंटरफेस ओपन हो जाता है, ठीक है, इस वेबसाइट में लॉगिन करने के लिए, ठीक है। तो सिंपल से आपको कंटिन्यू विद गूगल के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक कर लेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से यहाँ पर इंटरफेस ओपन हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर आपकी मोबाइल फ़ोन में जितनी भी सारी जीमेल आईडीज होती हैं वो सारी की सारी आपको यहाँ पर इस तरीके से देखने को मिल जाती हैं, ठीक है। तो आपको जिस भी ईमेल आईडी से यहाँ पर लॉगिन करना है वो ईमेल आईडी को सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो मैं सिंपल से यहाँ पर एक ईमेल आईडी अपनी सेलेक्ट कर लेता हूँ। आईडी सेलेक्ट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से यहाँ पर इंटरफेस ओपन हो जाता है। तो यहाँ पर आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक कर लेंगे तो आप इस वेबसाइट में यहाँ पर लॉगिन हो जाएंगे, ठीक है। तो जैसे ही आपका यहाँ पर लॉगिन वगैरह कंप्लीट हो जाता है तो आपके सामने कुछ इस तरीके से यहाँ पर इंटरफेस ओपन हो जाता है, ठीक है। नीचे लिखा होता है welcome to krea video, नीचे मिल जाता है स्टार्ट का ऑप्शन, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे यहाँ पर क्लिक कर लेंगे तो अब आपके सामने कुछ इस तरीके से यहाँ पर इंटरफेस ओपन हो जाता है। तो यहाँ पर आपको एक वीडियो दिखाया जाता है कि इस वेबसाइट में आपको किस तरीके से यहाँ पर जो वीडियोज हैं वो यहाँ पर क्रिएट करना है, ठीक है। इस तरीके से आपको यहाँ पर दिखाया जाता है। इसका नीचे आपको ऑप्शन मिलता है ओपन ऐप का, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे यहाँ पर क्लिक कर लेंगे तो अब आपके सामने कुछ इस तरीके से यहाँ पर इंटरफेस ओपन हो जाता है। यहाँ पर आपको ऊपर ऑप्शन मिलता है की फ्रेम्स का और नीचे मिलता है टेक्स्ट प्रॉम्प्ट का, ठीक है। तो आपको ऊपर वाले ऑप्शन में क्लिक करके यहाँ पर की फ्रेम वाले ऑप्शन पर, ठीक है, यहाँ पर आपको इस तरीके से टैप कर देना है और जैसे यहाँ पर टैप कर देंगे तो यहाँ पर आपको एक की फ्रेम जो है लगा देना है, ठीक है। यहाँ पर सबसे पहला की फ्रेम जो है वो आपको यहाँ पर पह, सबसे पहले रख देना है, ठीक है। इसके बाद इस तरीके से यहाँ पर थोड़ा दूर आ जाना है, ठीक है। एक की फ्रेम आपको यहाँ पर ऐड कर देना है, ठीक है। इसके बाद अब आपको यहाँ पर पहले वाले की फ्रेम में करना क्या है, यहाँ पर क्लिक कर लेना है। तो जैसे यहाँ पर क्लिक कर लेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से यहाँ पर जो इंटरफेस होता है वो ओपन हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर लिखा होता है click to upload an image, ठीक है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर फ्रूट वाली इमेज को अपलोड कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर आपको प्लस का आइकन मिलता है, तो यहाँ पर आपको जैसे क्लिक कर लेंगे, ठीक है, तो आप यहाँ पर अपनी गैलरी में आ जाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर फ्रूट वाली इमेज को क्लिक करके अपलोड कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर आपको थोड़ा सा टाइम लग सकता है क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा नेट की ज़रूरत होती है, ठीक है। अगर आपके यहाँ पर नेटवर्क स्पीड अच्छी है, ठीक है, तो ये काम जल्दी भी हो सकता है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं मेरी जो इमेज है वो यहाँ पर अपलोड हो चुकी है, ठीक है। इसके बाद अब आप लोगों को यहाँ पर थोड़ा सा इस तरीके से यहाँ पर टैप कर देना है, ठीक है। दूसरा की फ्रेम आपको थोड़ा दूरी पर यहाँ पर इस तरीके से ऐड कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर ऐड की फ्रेम के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। जैसे क्लिक करेंगे तो फिर से आपको सेम उसी तरीके से ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, click to upload an image का, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ऊपर प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके अब आपको यहाँ पर अपनी एनिमल वाली की जो भी यहाँ पर फुटेज हो वो यहाँ पर इस तरीके से क्लिक करके आपको अपलोड कर लेनी है, ठीक है। इसमें भी यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लग रहा है क्योंकि यहाँ पर मेरा नेटवर्क स्पीड जो है थोड़ा सा स्लो है।
तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा यहाँ पर एनिमल की इमेज भी ऐड हो चुकी है। इस तरीके से आप लोगों को भी यहाँ पर ऐड कर लेनी है, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पर नीचे क्लिक कर लेना है टेस्ट प्रॉम्प्ट के ऑप्शन पर, ठीक है। तो यहाँ पर आपको एक प्रॉम्प्ट लिखना होगा जो कि मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर दे दूंगा कि किस तरीके से आपको यहाँ पर प्रॉम्प्ट लिखना है, ठीक है। तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना और वहाँ से देख सकते हैं कि कौन सा प्रॉम्प्ट आपको किस तरीके से यहाँ पर लिखना है, ठीक है। तो सिंपल सा मैंने यहाँ पर कॉपी करके रखा है तो मैं उसको सिंपल से यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्लिक टू ऐड प्रॉम्प्ट का ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है और इस तरीके से यहाँ पर पेस्ट कर देना है, ठीक है। तो मेरा जो प्रॉम्प्ट है यहाँ पर पेस्ट हो चुका है, ठीक है। इसके बाद जैसे ये सारा प्रोसेस आपका कंप्लीट हो जाता है, किनारे आपको यहाँ पर जनरेट वीडियो का ऑप्शन मिलता है, ठीक है, यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है। इससे पहले आपको यहाँ पर एक इफेक्ट भी लगा देना है, ठीक है। यहाँ पर एक्सपेरिमेंटल इफेक्ट जो आपको दिख रहा है इसको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पर जनरेट वीडियो के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपका जो वीडियो है वो यहाँ पर जनरेट होने लगेगा, ठीक है। यहाँ पर आपको थोड़ा सा टाइम लग सकता है क्योंकि यहाँ पर नेटवर्क स्पीड थोड़ा सा अच्छी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लग सकता है, एक से दो मिनट का, ठीक है। वैसे तो ये जल्दी भी हो जाता है, ठीक है। जैसे ही यहाँ पर जनरेटिंग कंप्लीट होती है तो मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। इसके बाद आपको ये भी बताता हूँ कि आपको इसको अपनी गैलरी में कैसे सेव करना है, ठीक है। और मैं आपको अपनी गैलरी में भी चलकर यहाँ पर दिखाने वाला हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं मेरा जो वीडियो वो यहाँ पर कितने अच्छे तरीके से जनरेट हो चुका है, ठीक है। तो अब आपको इसको जो है अपनी गैलरी में कैसे ले जाना है चलिए आपको बताता हूँ, ठीक है। तो यहीं पर आपको एक डाउनलोड का ऑप्शन देखने को मिलता है जनरेट वीडियो के नीचे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना। बट उससे पहले आपको यहाँ पर एक चीज़ का ध्यान देना होगा कि ये जो मेरा रेशियो है ये है वन बाई वन का, ठीक है। तो अगर आपको इसको यूट्यूब शॉर्ट्स में डालना है या फिर इंस्टाग्राम रील में डालना है तो उसके लिए जो रेशियो होता है वो होता है नाइन बाई सिक्सटीन, ठीक है। तो उसको चेंज करने के लिए यहाँ पर आपको सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो अब आपको यहाँ पर सेटिंग में काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। यहीं पर आपको एक ऑप्शन मिलता है एक्सपेक्ट रेशियो का, ठीक है। तो यहाँ पर आपको नाइन बाई सिक्सटीन जो रेशियो होता है उसको यहाँ पर इस तरीके से सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ही सेलेक्ट कर लेंगे तो यहाँ पर जो आपका वीडियो है वो शॉर्ट फॉर्मेट में या फिर इंस्टाग्राम रील के फॉर्मेट में आ जाता है, ठीक है। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, इस तरीके से आपका वीडियो यहाँ पर आ जाता है, ठीक है। तो अब आपको इस वीडियो को जो है अपनी गैलरी में कैसे सेव करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जनरेट वीडियो के नीचे जस्ट डाउनलोड का ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे कुछ ही सेकंड के अंदर आपका ये जो वीडियो है ये आपकी गैलरी में यहाँ पर पहुंच जाएगा, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं मेरा जो वीडियो वो मेरी गैलरी में यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं मैं आ चुका हूँ अपनी गैलरी में और जो मेरा जो वीडियो है वो यहाँ पर ये रहा, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं मेरा ये वो वीडियो है जो मैंने अभी आपको यहाँ पर क्रिएट करके दिखाया, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग भी यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पर आप लोग फ्रूट से जो है एनिमल वीडियो इस तरीके से यहाँ पर बना सकते हैं।